नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों, राहु को पाप ग्रह माना गया है और शुभ काम करने में ये विघ्न और बाधा डालने वाला काम भी करते हैं, ये ऐसे ही ग्रह हैं। यही वजह है कि राहु काल में किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत नहीं होती। राहु का गोचर बहुत मायने रखता है। जुलाई में राहु शनि के नक्षत्र में परिवर्तन इन्होंने किया है, जिसका कि शुभ असर कुछ राशियों को मिलेगा, लेकिन इसका कुछ अशुभ असर भी कुछ राशियों को देखने को मिलेगा। इन राशियों के जीवन में जिन पर शुभ प्रभाव पड़ेगा, खुशियों का आगमन होगा, इन्हें धन के साथ नौकरी और व्यापार में भी तरक्की मिलेगी। अब आज की वीडियो में जानेंगे कि ये परिवर्तन कब होगा, किसके लिए शुभ होगा, किसके लिए अशुभ होगा और किन राशियों को इनका लाभ मिलेगा, किन को हानि होगी। दोस्तों, कुल 27 नक्षत्रों में उत्तरा भाद्रपद 26वां नक्षत्र है। इस नक्षत्र का स्वामी शनिदेव है और राशि मीन है। इसके स्वामी देवताओं के गुरु बृहस्पति देव है, इसलिए इस नक्षत्र पर शनिदेव और बृहस्पति देव दोनों का प्रभाव पड़ता है। तो दोस्तों, अब 8 जुलाई 2024 को सुबह ये परिवर्तन, नक्षत्र परिवर्तन होने वाला है। अब ये परिवर्तन, तो दोस्तों अब जानेंगे कि इसका प्रभाव आपकी राशि पर क्या करेगा। अगर वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए। अपनी चंद्र राशि के अनुसार देखेंगे तो ज़्यादा सटीक फल आपको देखने को मिलेगा। अब मेष राशि की बात करें तो आपके लिए राहु का गोचर बारहवें भाव में होगा। अब ये आपके जीवन को नए तरीके से शुरुआत कराएगा। इस दौरान आपके खर्चों पर लगाम लगेगी। बुध और राहु की कॉम्बो जो होगा वो खर्चों को बढ़ा देता है। शनि होता है वो थोड़ा कंजूसी का कारक होता है, इसलिए जिन लोगों का काम विदेश से जुड़ा हुआ है वो इस टाइम उन उनका ये बेस्ट टाइम कह सकते हैं। किसी ना किसी हालत में पैसा अगर आप चाहते हैं कि आपके पास पैसा बना रहे तो आप अस्पताल में ज़रूर दान करें और ये टाइम है कि आप अपने कोई नए प्लान्स बना सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए ये परिवर्तन ग्यारहवें भाव में होगा।
आपके लिए सफलता का ये घर है। आपको कुछ ना कुछ आभास होगा कि आपके साथ कुछ ना कुछ अलग होने वाला है। अगले साढ़े सात महीने आपको व्यापार में मुनाफा देखने को मिलेगा। एकदम से आपको सफलता देखने को मिलेगी। योग से अपने जीवन को अगर शामिल करेंगे तो ये आपको लाभ देगा। बड़े भाइयों के साथ किसी न किसी तरीके से संबंध आपके खराब हो सकते हैं, इसलिए ध्यान ज़रूर रखें। मिथुन राशि की बात करें तो मिथुन राशि के लिए ये गोचर आपके वर्क प्लेस पर हो रहा है। यहाँ पर जो लोग जॉब कर रहे हैं उनका ट्रांसफ़र हो सकता है। व्यापार से जुड़े हुए लोग किसी प्रोजेक्ट पर ध्यान देने की कोशिश करेंगे तो लाभ होगा। कोई बड़ा इन्वेस्ट करने से आपको इस टाइम बचना चाहिए। अगर आप मछलियों को कुछ ना कुछ खिलाते रहेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। कर्क राशि के लिए ये परिवर्तन की बात करें तो शनि की ढैया आपके ऊपर चल रही है। इस टाइम पे आप अपने पुराने विचारों से उभरने की कोशिश करेंगे। शनि बकरी है और अष्टम स्थान पर है, ये आपकी बुद्धि को ब्लॉक करेगा। राहु आपके जीवन से भार को कम करेंगे, मतलब ये परिवर्तन आपके लिए राहु का परिवर्तन शुभ रहेगा। शनि के इस गोचर में, राहु के गोचर में अगर सिंह राशि की बात करें तो ये गोचर आपके लिए अष्टम भाव में हो रहा है। आप अपने जीवन से कुछ परेशान रहेंगे, जो काम करना चाहेंगे लेकिन वो हो नहीं पाएगा। इस टाइम आपको अपनी वाणी पर संयम बनाकर रखें क्योंकि आपकी वाणी कठोर हो सकती है। बिना बात के किसी ना किसी के साथ आपका विवाद होता दिखाई दे रहा है। इसके बुरे प्रभावों से बचने के लिए हनुमान जी की उपासना करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कन्या राशि पर इसके परिवर्तन की बात करें तो इसके लिए ये गोचर आपके सप्तम भाव पे होगा। जो लोग शादीशुदा नहीं हैं वो अपने जीवन में कुछ ना कुछ फैसले ज़रूर ले सकते हैं। जो लोग मैरिड हैं, ईगो की वजह से उनके पार्टनर के साथ मतभेद हो सकता है। लाइफ पार्टनर की हेल्थ को लेकर किसी ना किसी परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा। पार्टनरशिप में काम करने वालों को कुछ बदलाव भी देखने को मिलेगा। अब तुला राशि पर इसके प्रभाव की बात करें तो ये आपके लिए छठे भाव में परिवर्तन है और इस नक्षत्र परिवर्तन से अगर आपके ऊपर कर्जा है तो आपको, आप ऋण से मुक्त हो जाएंगे, कर्जे से मुक्त हो जाएंगे।
और इसके बहुत से बेनिफिट भी आपको मिलेंगे। अगर कोई रोग चल रहा है तो वहाँ भी आपको मुक्ति देखने को मिलेगी। ये आपको सतर्क रहने को इशारा करती है। ये स्थिति कर्जा बढ़ने की भी संभावना है, तो अपने खर्चों पर लगाम बनाकर रखें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। वृश्चिक राशि की बात करें तो आपके लिए ये गोचर पंचम भाव में होगा। राहु आपको कोई नई चीज सिखाने का काम करेगा। लव अफेयर करते टाइम सावधानी बरतें। यहाँ दिक्कत तब आएगी जब आप बिना सोचे समझे किसी जगह अपना धन निवेश कर देंगे। जौ के में दूध मिलाकर जल में प्रवाह करने से आपको शुभ परिणाम देखने को मिलेंगे। अब धनु राशि की बात करें तो आपके नवे भाव में राहु का गोचर होगा। इस दौरान कोई प्रॉपर्टी खरीदने का प्लान आप बना सकते हैं। जो लोग विदेश जाने का प्लान बना रहे हैं उनके लिए भी ये टाइम बहुत शुभ है। घर में कुछ बदलाव भी आप करेंगे और ओवर थिंकिंग हालांकि आपको करने से बचना चाहिए। मकर राशि की बात करें कि क्या प्रभाव पड़ेगा तो तीसरे भाव में राहु का गोचर है। इस दौरान आप थोड़े गुस्से में हो जाएंगे। जो लोग पॉलिटिक्स में हैं उनके लिए टाइम शुभ है। इस दौरान आपको रिस्क लेने से फायदा मिलेगा। आपकी ये कैपेसिटी भी बढ़ा सकता है। भाइयों और बहनों से आपके संबंध आपको अच्छे बनाकर रखें तो अच्छा होगा। कुंभ राशि के लिए इस गोचर की बात करें तो कुंभ राशि वालों के लिए धन स्थान पर राहु आ रहे हैं। इस दौरान आप किसी जगह निवेश कर सकते हैं। मुश्किल टाइम में आपको परिवार की मदद मिलेगी। अपने खान पान पर भी कुछ बदलाव करेंगे। तामसिक भोजन की तरफ आपका आकर्षण बढ़ेगा। धन खर्च होने की संभावना है। शुभ फल प्राप्त करने के लिए हल्दी या केसर का तिलक लगाएं, लाभ होगा। meen rashi की बात करें तो आपकी राशि में ही राहु का गोचर चल रहा है। इस दौरान आगे बढ़ने से आपके बहुत मौके मिलेंगे। लोग आपको पसंद करना शुरू कर देंगे। जीवन से आप संतुष्ट रहना शुरू कर दें और थोड़ी बेचैनी जो आपके मन में है उसको दूर करने की कोशिश करें, लाभ आपको ज़रूर मिलेगा। तो दोस्तों ये था राहु के नक्षत्र परिवर्तन की आपकी राशि पर प्रभाव। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करें। मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे, हर हर महादेव।